अससलाम अलेकुंस फ्रेंट्स लास्ट लेक्चन में हमने जो में टॉपिक था फैक्टोरियल को उससे लेड़ हमने की थी फैक्टोरियल वो टॉपिक था जो के चैप्टर में जो तीन में टॉपिक है पर्मोटेशन, कमिनेशन और प्रॉपिबिलिटी उनको समझने के लिए में बड़ा जरूरी है तीनों चीजों में यह पर्मोटेशन के लिए आपको फैक्टोरी दाना चाहिए था तो वह हमने डिटेल देख लिया था उसके बाद दूसर टॉपिक है जो के पर्मोटेशन और वो जो टॉपिक है वो सिमिलर है लेकिन हलका पूलकर डिफरेंस है वो काउटिंग पिंशिफल कोई वी कि पढ़ते हो तो सबसे पहली बात आपके जहर में आती क्यों पढ़ने क्या मकसद है क्या प्रॉबलम है जिसकी वज़े से पढ़ा जा रही है तो यह बेसिकली काउंटिंग है काउंटिंग आप बश्पन से करते हुए तो इसका मतलब यह नई चीज क्या है इसकेंद इसकेंद फॉरगसमाद से आप लोग चीज आप लोग चायज कोओंट कर आ रहे हु तो यह फिर खुई नई काउंटिंग है क्योंकि यह तौणिज ही काउंटिंग कर लोग कोई चीज कितने तरीके से हो सकती है एक चीज को perform करने के लिए कितने तरीके लग सकते हैं तो अब ये count करने हो ना कितने तरीके लग सकते हैं इसको इंग्लिश में आप अच्छे तरीके से क्या बोलते हूं number of ways to perform anything, think अभी अच्छा वर्ड क्या होगा किसी पर इवेंट को perform करने के तरीके कितने तरीके से आप लो इवेंट परफॉर्म कर सकते हो तो यह कौंट करने का मतलब यहां पर यह होका ठीक है अब आपको एकजमपल देता हूँ उसके बाफ काउंटिंग मिंसिपल पर हम जाते हैं आप यह समझ लो कि बहुत ही बेसिक एक्जेंपल जो में पर्मोटेशन काउंट इंसिवल पुढ़ाने वाला हर्थ टीचर देता है वहीं देता हूं नोट कर लो आपके पास शर्ट की बात करों तो आपके पास थींगे अचाएं अच्छा उसके बाफ्त की बात करते हैं जीन्स की वोट है हमारे पास अब अगर आप लोग से पूछ हूँ कि यार यह मैंने आपको डेटा दे दिया है और मुझे बताओ मैं कितने आउटफिट बना सकता हूँ आउटफिट का मतलब कि कितने तरीके से मैं इन तीनों चीजों को इस्तवाल कर सकता हूँ बताओ मुझे कितने आउटफिट बन रहे है तो अब इसके रिए क्या यूज करोगे अब यहां पर यूज करेंगे प्रोड़क्ट प्रिंसिपल वह मैंने फिलल आपनों को बताया नहीं है यह बेसिक आपको एग्जेंपल दे रहा हूँ कि का मतलब यहां पर क्या है प्रोड कि एक रिए है एक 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 ब्लैख है और एक कोंध अच्वार कर लेते हैं इसी तरह ले मुझे नormally जीन ब्लू होती है या ब्लैघ होती है ल obtain ब्लैग नहीं कर लें लोग्रे है ब्लू ब्लैक दोनों का भी ऊजाएगा और बजहिंब पस एक नेवी लूट मेरे बनीप ता औ एक यह रोगों कि यह लेकिन यह स्मीलर पोजाएगा हम्द के लिए अजीव सा लगेगा लेकिन ゃesis वाइट वा इजय कर Лजा चॉचे को निदे बैट सेड आप और आप आउट टो नाहों कि और फिड्स ने red shirt के साथ आप white pen पहनो और white pen के साथ आप जो navy blue coat है यह पहनो ये एक outfit बन गिया आपकी एक concept उते है जिसको आपके तो tree diagram tree diagram से भी है बना सकी tree diagram का मतलब आपने यह जो पहला column है consider कर लो कि यह सबसे पहले ची शर्ट है फिर pen और फिर coat है इस तरहीके चर्डब आपने रेडशन पहनी अब रेडशन के साथ कोई भी दो पैल के पहalı आप आप इसके साथ वाइट पै पह canoe प्याहिए अपकोर पह원 किया है कोर दो रापिन नया तो आप मेंभी ब्लू कोड पैन लो आइसके साथ आज म॒फईय्डब तो अगर आप अबसर्फ करो अभी तक हमने दो चीज़ें और दो आउटफिट काउंट कर लिए कौन से रेड शर्ट वाइट पैंट नेवी ब्लू कोट रेड शर्ट वाइट पैंट और ऑफ वाइट कोट ठीक है तो दो आपके पास यहां पर आउटफिट पैंट है इसी तर और ब्रेड ग्रीन ऑफ़्ट दो अपर दो चार आपके पास आउटफिट होगये इसी तरीखे से आज पे और लू आज जो ब्लेक कैसा सब्सक्राइघो T तो अगर आप observe करो यहां पर आपके पास बारा आउटफिट आगे डिफरेंट आउटफिट है कि आप इन चीजों की मदद से बारा आउटफिट बना सकते हो तो यह जो मैंने काउंटिंग की है इसको आप इमेजिन भी करना कि आपको जैद अच्छे तरीके समझ जाएगी कि बनाओंगे बारा आउटफिट आपकी हांते जो काउंटंग कि हैं यह काउंटेंगे और विफूर्ड को इन तीनों को मर्टीट पहिंस बहुत हैं ब Alger के मदने तो इनको लंभी करने की जरुद्ध है तो यह फिर दिर बाद मैं आप नहीं को बताते हैं दिसकुस कर लिया तो भी हम बात कर लेते हैं यह जो कॉंटिंग में इसके अंदर दो पिर से लोते हैं या अप तीन भी कह सकते हो पहरा फिर यह कंसिडर करते हैं प्रोड़क्ट रूल के आते हैं इसका नाम इसका है या इसका बहुत ही मश्वूर जमाना नाम है एक होता है fundamental principle of counting अब यह फॉनमेंटल principle of counting इसके तब दोनों आते प्रोड़क्ट रूल भी आते हैं सम्रूल भी आते हैं लेकिन स्पैसिपिकली जब फॉनमेंटल प्रिंसिपल ऑफ कॉंटिंग बूल जाता है ना तो इसका मतलब वह यह प्रोड़क्ट रूल को रहे होते हैं ठीक है अगर आप यह बुक में देखोगे तो यह बुक में पेस्ट नंबर टू सिच्छीन पे लिखा वैदा प्रोड़क्ट प्रिंसिपल और फॉन रखा वनेंगे तो आप इसको दूसरा क्या क्या देते हो फॉनमेंटल प्रिंसिपल ऑफ कांटिंग अब सवाल यह के नाम तो में पाता चलिए यह कहता क्या है और इस प्रिंसिपल की वज़़ा से आप किस तरीके से नंबर आप मालूम करते हो इसकी स्टेट्पन आपको ल पहलना एक इवेंट था पैंट पहलना एक इवेंट इसी तरह एक्सपेरिमेंट ट्राइल और सेंपल स्पेस आउटकम यह सब जो वर्ड्स में ले रहा हूं यह आप लोग को प्रॉबिलिटी में में डिटेल में फर्क बता दूंगा अभी जो वर्ड्स करोंगे जादर को यूज तो इवेंट आप कहले हो कि कोई भी चीज परफॉर्म कर रहा हो आप कोई एक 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 चल्ठ पहन जिसे शैसे शर्ट पहनना इवेंट है पैन्ट पहनना एक इवेंट है तो अगर सब्सक्रान करने की M ways M तरीके है M कुछ भी हो सकते हैं 2,3,4,5 कुछ भी है आदेर आद M ways तू परफॉर्म second event अभी मैं सिर्फ दो event discuss कर लो, one event and second event मतलब दो event की बात कि जाए ये तीन event भी हो सकते हैं जैसे पुराली example event 10 पहले करने के यह रिए दूसरे को परफोर्म करने के लिए पुर्वां कि ने अऩो दुमसे के एंडिपेंडर मतलब यह मैं आपनों को थोड़ा एंड में बताऊंगा कि independent कि दोनों इंडिपेंडेंटेंट हो क्या मतलब है इसका देखिए तो अगर अगर बात कर लिए M तरीके एंड तरीके तो अगर आपको बूल जाए then there are m multiply n ways to perform both events अब जारा इसका मतलब देख लेते हैं कि मतलब यहां पर क्या था ठीक है जैसे आपने देखा था आपके पास एक event था कि आप shirt पहन रहे थे pen pen रहे थे code पहन रहे थे अगर आपको बुला जाए कि तीनों event आपने एक साथ करने हैं अभी मैं यह नहीं कहा रहा कि या shirt यह उर्दू का word बड़ा important आप इसे सीख लो या या को English में हम क्या कहते है और जब भी और की बात की जाती है न तो आप add कर रहे होते हो और यह समझ लो जब भी both की बात की जारी होती है तो आप multiply कर रहे होते हो यह जैसे आपने एक साथ पहन नहीं है सब इवेंट एक साथ perform करने हैं तो आप क्या करोगी जितने उनके इवेंट के अंदर आप यह समझ लोग जितने elements हैं जितने आउटकम्स हैं उनके उनको आपस में multiply कर देना फॉर एक्जेंपल पिछले वेंट आप में देखा था तीन च्टे थी दो पेंट थी दो कोट थी तो थी इसका मतलब इन तीनों एवेंट को एक साथ perform करने के बारा तरीके तो प्रड़क्ट तूल हमें कहता है कि पस जितने भी नंपर आप वेज़े किसी भी इवेंट को perform करने के उनको आपस में मैं आपनों को मजीद एक्जैंपल देता हूं इसके फॉर एक्जैंपल अगर मैं आपको बोलता हूं कि आप मुझे यहाँ पे तीन डिजिट वाला नंबर बताओ कितरे बंसकते हैं इन वाजिन नंबर से खॉर एक्जैंपल थीजिट नंबर क्या होगा फाइफ फॉर थी इन्ही टिजिट से बनाए ना इसी तरीके से वं फॉर फाइफ अगें इनी डिजिट में से यह थी डिजिट का नंबर बना यह यह हो सकता 146 नहीं क्योंके 6 जो है ह आपिनुके सामने लिखे हैं इन ही में से आपने थ्री डिजट के नंबर बनाने तो सवाल यह कि कितने ऐसे नंबर बनेंगे थ्री डिजिट के जो इन टीजिट से बने होंगे तरह पूरे आप काउंट करने लगता हो तो अनुक्ट लगाए जाईगा तो उससे बेड़ेघर पता हों में कि टोटल कितने आपके पाद थ्री डिजिट के नंबर बनेंगे फ्रॉम इस तो उसको करने का तरीका क्या होगा अब सबसे पहरे यह तीन प्लेसित हैं अगर आप देखो तीन डिजिट का नंबर रहना वान टू थी तीन प्लेसित जिनको आपने फिल करना है पहल कि यह जो प्लेस है इस पर आप कितने डिजिट कर सकते हो तो क्यूंक आप नहीं फॉर फाइड्बल्स के सब को देखो किसी के स्टार्ट में वन आ रहा है किसी के लिजो यूट से पांच में से आ सकता है तो इसको से हो इषयर कलें जो इसको एवन बोलोगे मतलब चो पहली ब्लेस सब्सक्राइब करने कि इत्ले हैं पांस तरीके हैं कोई भी 5 डिजेड्ट आप यहांपे पुट कर सकते हो पांस हों कर कर लिह सब्सक्राइब अब this यहांप कर लिया त्व मसे आप ने कोई हैं divers दिया कर दिया यहां पर यहां पर अब जबेंट लॉस्त क्या करने कि कि तरीके हैं यहां यहां पर थारिक्त में दूृसरी में फ़िए प्रकर करने कीतने तरीके ंब आप के रख कि क्या आपको तीन डिजट के नंबर बनाने है तो इसका मतलब यह तीनों एक साथ यूज करोगे ना यह तो नहीं कि आपको तीन डिजट का नंबर बनाना है इसका मतलब यह जो तीनों इवेंट है यह एक साथ प्रफॉर्म होने मतलब यह वाला यह वाला यह एक साथ करने के नमबर को वेस्ट और एंट को परफॉर्म करने के वेस्ट थ्री है इन सब को मुल्टिप्लाइक करो फाइफ वोड़ ट्वेंटी ट्वेंटी ट्री जा क्या होगा 60 इसका मतलब आप 63 डिजिट के नमबर बना सकते हो इंडेट है किया कि तो यह मैने दो किसम कि डिफरेंट पर दिया आपको एक पहले शर्ट पेंट वाली एक यह वाली दे यह मजीद इंब designer में देता रहोंगा भी मैं संब किन्सिपल बता दू फिर मैं आपको मजीद इंग् cou लिए पित Warsz Chat सी के अब दूसरा पर नहां यहाँ को एंट पे बताऊना some principle क्या होता है देखो some अभी आपने इधर भी दो event की बात के थी और आप दोगइंट को एक साथ पर्फॉर्म कर रहे थे तो प्रोड़क्ट principle आप लगा रहे थे अगर आप दो event को एक साथ पर्फॉर्म ना करो, मतलब या तो पहले वाले वाले वेंट को परफॉर्म कर लो या दूसरे वाले वेंट को परफॉर्म कर लो और दोनो वेंट एक साथ परफॉर्म नहीं हो सकते हैं, इसमें शर्त है कि दोनो वेंट क्या हो, एक साथ परफॉर्म ना हो सके हुँआ अब देखों कुछ ऐसी situation होती हैं जिसम्में दो क्या सकार्ण परफॉर्म हो ही नहीं सकते हैं नियुक्त अब आपका ऐसी example दूँगा जिसमें बताऊंगा कि इस दो चीजें एक साथ अगे बहुत बहुत बता है इसको mathematical अंदास में आपको example दूँगा आगे जाके तो कहने का मतलब है कि दो इवेंट हो और उनको आप एक साथ परफॉर्म नहीं कर सकती या तो पहले इवेंट को परफॉर्म करो या दूसरे इवेंट को और का वर्ड मैं यहां पर यूज कर रहा हूं कि या तो पहला इवेंट और या दूसरा इवें प्रोड़क्ट में आप सब इवेंट को एक साथ परफॉर्म करते हों जबके अच्छा एक साथ परफॉर्म करने का मतलब नहीं कि एक साथ ही आपने कर लिया इसका एक मतलब यह होता है कि भाई आपने पहले परफॉर्म किया फिर आपने पहले पेंट पहनी फिर आपने शर कि वो मैं एक्जेप्टल दूंगों तो मजीद आपको बात क्लियर हो जाएगी तो ज़रा मैं इसके डेफिनेशन के शुरू के दो लब सेम है या शुरू के दो जुनले यह इफ से लेके इवेंट तक मैं इसी तरह लिख रहा हूँ कि परिकों सही यही काम करने हाँ है कि if there are m ways to perform one event फिर दूसरा जुनला भी होई है and there are n ways to perform second event और इसके आगे मैं लिख रहा हूँ मियूचली है एक्सक्लियूसिव मैं अब यह क्या हो दो यह बहुप कहते हैं तो मामला पूरा क्लियरЗд bhr डिनको एक तो भाइं पहले को परफॉर्म करने के घरीकहे दूसरे को परफॉर्म करने के अन तरीके और शारत क्या है कि दोनों मिस्ले एक्स्क्क्यूसिव हों मतलब दोनों एक साथ प्रफॉर्म आप नहीं कर सकते Then, there are M plus N ways to perform either task. अगर आपने दोनों टास्क में से कोई एक परफॉर्म करना है, या तो पहला वाला कर लो या दूसरा वाला, तो आप क्या करोगे? आप नमबर आफ जो पॉसिबिलिटीज हैं, नमबर आफ वेस को आपस में क्या कर दोगे? ADD दो, तो SUM principle में आप ADD करते हो, PRODUKT principle में आप MULTIPLY करते हो, तो यह दर language आद रखना अगर बोथ की बात कि जा रही है, तो आप MULTIPLY करते हो, चीक है? और अगर आईधर की बात की जा रिए कि या तो पहला करो या दूसरा करो तो उसके लिए आप और का वडियूस करते हो और में आप एड़ करते हो और बोथ जब दोनों चीज़ने एकसाद परफॉर्म करते हो उसमें हम मुडिप्लाइ करते हो अब इसकी एकसाद करते हैं मजीब बात के लिए हो जाई है फॉर एकसाद अगर मैं आपको बोलू कि आप में कराची से हैदराबाद जाने है आपके पास कराची से हैदराबाद जाने के कितने आप्शन है आपके पास पहला आप्शन तो ये है कि suburbs 3 अबकर talks बस में कितनी हैं इसको इस तरह बिखे टिए है कि पराइक तिने एस ब़समें जाने के कितокиक इनो वरotz सब्सब्स करते हैं उसे निरिए अब अगर आपसे बोला झाने के लिए कराची से हैधराबाद जाने के कितने तरीके हैं तो आप क्या करोगे इंदोनों को आपस में अड़ करोगे क्यों क्योंकर इन दोनों इवेंट को एक साथ रफारी नहीं सकते का यह possible है कि आप कराची से हैदरबाद किसी बस में बैठे हुए हो और साथ-साथ आप ट्रेन में भी बैठे हो ऐसा पॉसिलिव तो आप देख लेकं दोनों इवेंट को एक साहथ परफॉर्म नहीं कर सकते हैं या तो एक इंवेंट को या दूसरे वाले बाले को इसका मतलब total possibilities कितनी है आप इनको आपस मेरिट करतो 5 पांच तरीकों से आप कराची से हैदरबा जा सकते हैं आपके पास option क्या है आपके पास for example मैं लिख देता हूं आपके पास option क्या है आपके पास desktop computer है आपके पास तीन option करता है किस हिसाब से प्रोसेसर के साफ से रेंव के साथ तीन option क्या है या चेमरेशन के साफ से हैं कोर के साफ से जो भी है इसी तरीके से laptop के option कितने हैं आपके पास for example चार अमीर कर देते हैं हम हम Macbook कर देते हैं वहीं मतलब आप इन तीन एक साथ प्रफॉर्म नहीं कर सकते हैं अब यह यह mutually exclusive event नेचर में खुद नहीं है आप इनको एक साथ भी प्रफॉर्म कर सकते हो ऐसा नहीं आप तीनों computer ले लो तो यह कि एक situation में mutually exclusive नहीं है लेकिन मैं जो मैंने restriction लगाई गया ना उस restriction की वज़ा से यह mutually exclusive बन गया है क्यों मैंने restriction यह कि मुझे एक ही computer ले रहा है तो या तो मैं यह लूँगा या उर्दू English इसमें वर्ट किया और कि या तो किसको भाई करोगे और इसको भाई करोगे और इसको भाई करोगे तीनों मैंसे एक आपने वाई करना मतलब इन कि तीनों इवेंट में तीनों को एक साथ परफॉर्म नी करना किसी भी एक को परफॉर्म करना है तो तो टोटल पॉसिबिलिटिस कितनी है आप एड़ कर दो बारा तरीके से आप जूज कर सकते हैं बिल्कुल सैंस बन रही है भाई तीन डेक्स्टॉप हैं चार लेटॉप हैं पांच में इसमें से कोई एक चूज करना है तो बारा आप्षण है आपको यह किसकी ग्जैंपल हो गई संप्रिंसिपल की अब यहां पर तीसरा प्रिंसिप प्रिंसिपल ओफ इंक्लूजन एंड एक्स्क्लूजन अच्छा नाम इसका ही है क्या होता है जड़ा देख लेता है मैं अभी जो अगले एक्जैंपल बना रहा हूं काफी यूनिक एक्जैंपल आपनी मैंने खुद बनाई है तो इससे जरा समझते कि इसमें और इसमें फर जाओगे पढ़ोगे उनिवस्टी में तो एक होता है फाइनल एक फॉर एक एजुकेशन एक चैनल इंग में आपकी तो जो चौना साल होते है आफरी साल जो होता है उसमें आपको एफ़ वाईपी मिलता है एसमें आपको कोई प्रजेक्ट उठाना पढ़ता है पूई टॉ प्रफेसर एक तो अगर आप इंटरस का टॉपिक है तो आप उठा लो इसी तरह कोई दूसा टीचर है वह तीन चार टॉपिक को हैं तो प्रफेसर जो है पहला प्रफेसर जो है उसके अंटर पांश टॉपिक पांश टॉपिक को हैं इसी तरीके से प्रफेसर भी है जो फॉर इंटर चार टॉपिक को हैं आपने एक ही उठाना होता है अब अगर आप अब अब जर्फ करो तो यह क्या है यह मिचली एक्सक्यूजिव इंट क्यों क्योंकि आप दोनों के एक साथ प्रफॉर्म नहीं कर सकत तो यह ना मतलब टॉपिक को उठाने की बात कर रहा हूं तो या तो आप इसके टॉपिक को यह भी उठालो जो आपको पसंद दें यह इसको अगें यह किसकी एक्जैम्पल की इन दोनों इवेंट को आप एक सांथ प्रफॉर्म नहीं कर सकते हैं तो तो टोटल कितने आपक का एक्स्टेंडड वर्जन है यह उस वक्त आप यूज करते हो जब आपके पास एवेंट मुचली एक्स्क्यूजिव ना हो क्या मतलब कि उनके दर्म्यान कुछ कॉमन चीज़ हो फॉर एक्जैम्पल मुचली एक्सांथ प्रफॉर्म नहीं हो सकते हैं कहने का मतलब इवें इसको मॉडिफाइ करता हूं कि जो प्रॉफेसर एथा उसके पास पांच टॉपिक दूसरे के बाद चार टॉपिक इन दोनों के पास एक कॉमन टॉपिक है पहले इनके टॉपिक डिफरेंट थे कॉमन नहीं थे अब मैंने एक्जैम्पल क्या दिये कि इनका एक टॉपिक कर रहा है यह प्रॉफेसर भी भी हेंडिल कर रहा है तो अब अगर आप देखो इनका एक आउटकम से मैं इन दोनों के परफॉर्म करने का एक तरीका सेम है कोमन तरीका के क्याने का मतला अगर मैं यह वालगा उफ़ार growing Solar को कर वाला तो मैं इस वाले इवेंट को भी perform कर रह तो आप यह वाला प्रिंसिपल क्या कहता है यह वाला प्रिंसिपल कहता है कि आप पहले इन दोनों के आउटकम को एड़ करो आपस में 5 प्लस 4 ठीक है उसके बाद आप सब्ट्रेक करो जितने कॉमन है इनकी यहां पर जो मैंने एक्जेंपल दिये उसमें प्रता है कि एक टॉ तो आपक ता वाला उन 5 में वोला टॉपिक आता है और उन 4 बहुत आ रहे हैं तो उस टॉपिक करने के लिए एक प्रफिट करना पड़ेगा यह वह तो प्रिंसिपल ऊफिपल उप्रिजिए लगता है जब आपने किसी भी एक को परफॉर्म करना है लेकिन वह मूंने के लिए तोनों के feeling को मायने सब्सक्राइब कर दो को माम